अगर आपको मने वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट वर शेयर करें और ऐसी ही ताज़ा ख़बरों को पाने के लिए हमारे चैनल प्यार एस्टी न्यूज को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करें तमस्कार स्वागते आप सभी का प्यार एस्टी न्यूज में आईए नज़र दालते हैं आज की बुकिया ख़बर पर अयोधिया में बदमासोने की फारिंग यूवक की मौत दो किशोर यंग खायल दुर्गापूजा महसब के दोरान हो रहे देवी जागरन में चार यूवकों में एक यूवक पर तावर तोर फारिंग की हमले में यूवक की मौत हो गए जबकि उसकी दो बहने गंभी रूप से घायल है जिनने लकनौर रिफर कर दिया गया है अस्थानी लोगों को एक तरह होता देख हमलावार अपने वहां छोड़ कर फरार हो गया वारदार चैर की देव काली सित नील गोदाम के पास की है इसपी सिटे विजेपाल सिंग ने बदाय की बुदाए की बुदार की देर रात नील गोदाम के पास साजे दुर्गापूजा पंडाल के पास जागरन हो रहा है बगल में ही मंजीत यादव का घर है जागरन के दोरान ही लगजरी वाहनों से पहुँचे युवकों का एक अस्थानी युवक से विबाद होने लगा शोर सुनकर घर से बाहर निकल कर मंजीत मौके पर पहुँच गए बदमाशों ने मंजीत पर फाइलिंग शिरू कर दी मंजीत को बचाने पहुँची उनके पहन लग्यों और खुशी को भी बदमाशों ने गोली मार दी सूचना पाकर पहुँची पुलिस ने तीनों को जिला स्पताल पहुँचाया एसपी पलास मंसल ने बदाया कि जिलास पताल में चिकत्सकों ने मंजीत को मिरतभुषित कर लिया दोनों बहनों को लखना और रेफर किया जा रहा है एससपी शैलेस पाने ने भी घटना स्थल का जयज़ लिया मंजेत की मा सावितरी ने बताया कि उनकी किसी से भी कोई रंजिश नहीं है मंजेत के पत्नी गुरिया का कहना है कि जागरनस्थर पर विवाद की बात सुनकर उनके पती बाहर निकले थे तब ही बदमाशों ने उनके पती और दोनों ननंद को गोली मार दी सौजरों की माने तो तीन लगजरी कारों में सवार हो कर बनाश आई थे। हमलावारों में कुछ लोग जनोरा के रहने वाले बताय गए हैं। S2 का कहना है कि मौके पर मिली हमलावारों की कारों को कब से मिल लेकर वहाँ सौम्यों का पतार लगाया जा रहा है। एक संदिक्त युवक को हिरासत में लिया गया है। उससे पूस्ताज की जा रही है। से अभी रिफर किया गया है वो प्रामा सेंटर लखनव रिफर हुई है। अब इससे दुर्भाग क्या होगा इस सरकार में कि अपर आधी कितने खुले ताउर से बेखाउफ हैं। कि एक गरीम मध्यम मरगी परिवार के जो चालक है जिनके कहीं कोई दुस्मनी नहीं है। से ड्राइबर का काम करते हैं। उनके बोली मार दीकैंटिा और उनकी डेठ ँगाई है। है घ्री से मांग करते हैं। कि इस परिवार को क्रोणा रूपया मौना दिया जाए जो बेटिया सिंटर की गई है उनकी इलाज की संचित बेवसा की जाए और जल से जल दोस्यों को पकला जाए जो अपराधी हैं जिन्होंने गलत कृत किया है उनकी गिरिफतारी करके कड़ी से कड़ी करवाई की जाए और यह बहुत दुर्भागे पूर्ण है कि आज जब पूरा जद्या फैजाबाद दुर्गा पूजा और इस म मंजीत यादों की मृति हो गई है यह बहुत ही दुखा धान निंदनी है बस कुछ कहने के लिए सब्द नहीं मैं इसकी निंदा करता हूं परिवार के लिए सरकार से चाहता हूं मुहाउजा दे और पेटियों के अच्छे सचा ही लाज कराएं फिलाल के लिए बस इतना ही अगली कबर में फिर मुलाखात होगी तब तक के लिए देखते रहे हैं प्यार एस्टी नियूस आप हमारे वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं हमारे वेबसाइट हैं www.prstnews.web